Hello guys, welcome to TECHKY YASSER YouTube channel. And guys finally Samsung ने अपने Galaxy M35 5G smartphone को आज इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। स्पेक्स भी आ चुके हैं, प्राइस पॉइंट भी आ चुकी है, सारी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ कि ये जो प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हो आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। फटाफट से आपको Galaxy M35 5G smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट के कंप्लीट फीचर्स बता देता हूँ। Build design and first look की अगर हम बात करें, यहाँ पर टिपिकल Samsung वाला आपको डिजाइन देखने को मिलता है, बॉक्सी टाइप का डिजाइन है, बैक में ट्रिपल आर कैमरे का सेटअप है, दिखने में वही Samsung का फोन है, पॉलीकार्बोनेट वाला बैक यहाँ पर दिया गया है। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का एक सेंटर पंच होल के साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में फ्लैट एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें, सिक्स जीबी से बेस्ड ऑन स्टार्ट होता है, तो आपको एक एट जीबी रैम वाला वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का यहाँ पर सपोर्ट दिया गया है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको एक्सिनोस का थर्टीन एटी वाला फाइव जी चिपसेट मिलता है जो कि फाइव एन एम टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। कैमरास की बात करें तो यहाँ पर आपको बैक में ट्रिपल एयर कैमरे का सेटअप मिलता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है ओ I S के साथ में, देन एक एट का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है, देन एक टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है, जबकि थर्टीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की अगर हम बात करें तो Android fourteen out of the box मिल जाता है। वन यूआई पे यहाँ पर ये रन करता है। यहाँ पर टोटल आपको फोर इयर्स के ओएस अपडेट मिलेंगे, फाइव इयर्स का सिक्योरिटी पैच वाला अपडेट दिया जाएगा। सेंसर्स यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, including side mounted fingerprint scanner, face unlock का फीचर। सैडली three point five headphone jack का सपोर्ट नहीं है, लेकिन ये बार आपको सरप्राइजिंगली डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिलता है। बैटरी लाइफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है टाइप सी पोर्ट के साथ में। डिवाइस सपोर्ट करता है ट्वेंटी फाइव वॉट की फास्ट चार्जिंग को, लेकिन एज यूजुअल Samsung वाले डब्बे में चार्जर नहीं देते एंड यहाँ पर भी आपको कोई भी चार्जर देखने को नहीं मिलता है। सो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर आपको कंप्लीट स्पेक्स देखने को मिल जाते हैं Samsung Galaxy M35 5G smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट में। अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, क्या कुछ प्राइस पॉइंट पे Samsung ने इसे इंडियन मार्केट में लॉन्च करा है। क्या फिफ्टीन ट्रिपल नाइन और स्टार लगा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है क्या यहाँ पर कूपन और बैंक ऑफर इंक्लूडेड है। तो सारे ऑफर लगा के प्राइम डे सेल में जो बीस जुलाई को यहाँ पर सेल रहने वाला है उसमें आप सोलह सत्रह हजार रुपए के आसपास बैंक डिस्काउंट एंड सारे ऑफर आप लगा के ले पाओगे। लेकिन जो इसकी एक्चुअल प्राइस पॉइंट है मेरे हिसाब से अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के आसपास ही होना चाहिए। तो क्या आपको सोलह सत्रह हजार रुपए में सारे ऑफर लगा के ये स्मार्टफोन को लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? देखो कुल मिला के मैं आपको सीधा सीधा एक्सप्लेन करता हूँ क्या प्रोस है क्या कौन से, देन अपने ऑनेस्ट ओपिनियन शेयर करूंगा। प्रोस की अगर हम बात करें, डिस्प्ले यहाँ पर आपको फोन में काफी सही देखने को मिल जाता है, कैमरा स्मार्टफोन का अच्छा रहेगा, यूआई एक्सपीरियंस आपको अच्छा मिल जाएगा, बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट Samsung वाले लोग ने दिए जो कि काफी सही बात है।
कमियों की अगर हम बात करें, ये स्मार्टफोन पे टोटल मुझे दो कॉन्स लगे। सबसे पहला कॉन, सबसे बड़ा कॉन, यहाँ पर आपको एक्सीनोस का 1380 वाला चिपसेट देखने को मिलता है। नो डाउट एंटूटू स्कोर वगैरह आपको काफ़ी ज़्यादा बताएगा, काफ़ी पावरफुल वगैरह बताया जाएगा, लेकिन मेरा यहाँ पर पर्सनल ओपिनियन ये रहेगा कि एक्सीनोस चिपसेट वाले मिड रेंज फोन आप परचेस ना करो, क्योंकि आपको अभी तो अगर आप नया नया फोन कोई भी एक्सीनोस चिपसेट का लोगे ना, काफ़ी सही चलेगा, लेकिन जैसे ही छः महीना एक साल आपका चले जाएगा, आपका जो मेमोरी वगैरह फुल होगी या हैवी टास्क आप इस्तेमाल करोगे, फोन लैग करने लग जाएगा, आपको बिल्कुल भी फोन यूज करने में मजा नहीं आएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर आपको एक्सीनोस का प्रोसेसर वाले फोन लेने को मना करता हूँ, क्योंकि पर्सनल यहाँ पर मेरा ये एक्सपीरियंस हो चुका है। सेकंड कॉन की अगर हम बात करें, जो कि पर्सनली Samsung की मुझे ये चीज़ मतलब या कोई भी ब्रांड हो, मुझे ये पर्सनली अच्छा नहीं लगता है, डब्बे में आपको चार्जर क्यों नहीं मिलता, ये मेरी समझ के बाहर है। यार कोई बंदा स्मार्टफोन ले रहा है तो उसको ऐसा लगता है ना कि भाई चार्जर भी मिले, सब जो भी यहाँ पर बॉक्स में अच्छा खासा माल भर के मिले, बट यहाँ पर चार्जर आपको देखने को नहीं मिलता। चार्जर के लिए आप अलग से जो हज़ार पंद्रह सौ रुपये डालो तो वो भी मेरे हिसाब से इसमें कॉस्टिंग में जोड़ना चाहिए। तो ये स्मार्टफोन दिखा रहा तो सोलह हज़ार रुपये, लेकिन आप एक्चुअल कॉस्टिंग पकड़ के चलो ऑफर वगैरह के साथ में भी जो है साढ़े सत्रह हज़ार रुपये के आसपास आपको देखने को मिलता है। तो कुल मिला के क्या ये स्मार्टफोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? देखो अगर आप बहुत ज़्यादा Samsung के डाई हार्ट फैन हो क्या भाई Samsung का ही फोन चाहिए, उसके अलावा मेरे को भाई कोई मार्केट में ऑप्शन नहीं देखना है, तब आप ये स्मार्टफोन की तरफ देख सकते हो, क्योंकि सोलह सत्रह हज़ार रुपये में Samsung का फोन चाहिए तब ठीक है, अदरवाइज रिकमेंडेड नहीं है। मार्केट में कॉम्पिटिशन्स की अगर हम बात करें तो सोलह सत्रह हज़ार रुपये में आपको अमेजॉन प्राइम डे सेल की मैं बात करूँ, रियलमी नार्जो 70 प्रो देखने को मिलेगा सिर्फ पंद्रह हज़ार दो सौ पचास, मतलब वही फिफ्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी रुपीज़ में। एंड वहां पर आपको सोनी I am x eight ninety वाला सेंसर देखने को मिलता है, प्लस डायमेंसिटी 7050 5G की बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाती है, 67 वॉट का fast charger out of the box मिल जाता है। इससे फार बेटर ऑप्शन है वो है। या अगर आप सेम एक, एक हज़ार रुपये बढ़ा देते हो तो आपको I Q Z nine या वीवो टी थ्री आप खेलो, डायमेंसिटी 7200 जैसे पावरफुल चिपसेट आपको देखने को मिलता है, सोनी I am x eight eighty two वाला प्राइमरी सेंसर वगैरह देखने को मिल जाता है, 44 वॉट का फास्ट चार्जर आपको डब्बे में देखने को मिल जाता है। तो कुल मिला के अगर आपका सोलह सत्रह हज़ार रुपये का बजट है, ये फोन मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। इसकी जगह पे नार्जो 70 प्रो ले लेना या I Q Z nine जैसे स्मार्टफोन को आप परचेज कर सकते हो। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना Galaxy M35 5g smartphone overall आपको कैसा लगा, क्या आप ये स्मार्टफोन के साथ में जाओगे नहीं जाओगे, जो भी आपके ऑनेस्ट ओपिनियन है या स्मार्टफोन को लेके कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरीज है, मुझे पूछना नीचे कमेंट्स में। सो होप क्यों थोड़ा होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।